नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है राजस्थान से। आपको बता दें, दरअसल राजस्थान की गहलोत सरकार ने एक ऐसा विधेयक पारित किया है जिसको लेकर के काफी ज्यादा विरोध हो रहा है। आपको बता दें कि राजस्थान में अब डेड बॉडी रखकर विरोध प्रदर्शन करने और समय पर अंतिम संस्कार नहीं करने वालों को दो साल से लेकर पांच साल तक की जेल हो सकती है। इसी के साथ ही जुर्माना भी लगाया जा सकता है। बता दें कि परिजन डेड बॉडी लेने से मना करते हैं तो उन्हें एक साल की सजा हो सकती है इस कानून के अंतर्गत। दरअसल राजस्थान सरकार डेड बॉडी के सम्मान वाला बिल लेकर के आई है, जिसे गुरुवार को विधानसभा में बहस के बाद पारित कर दिया गया है। इस बिल का नाम राजस्थान मृतक शरीर के सम्मान का विधेयक है। बता दें कि BJP ने इसकी तुलना आपातकाल के मीसा कानून से कर दी है। दरअसल जब से इस बिल को पारित किए जाने के लिए बहस हो रही थी राजस्थान के विधानसभा में, तभी से BJP के तमाम नेता और विधायक इसका विरोध करते हुए नजर आए। बता दें कि जहां कुछ BJP नेताओं ने इसे तालिबानी कानून करार दिया तो कुछ ने इसे इमरजेंसी के दौरान लागू की गई मीसा कानून से जोड़कर देख दिया। तो किसी का कहना यह है कि सीधे-सीधे ये कह दिया जाए कि राजस्थान में गहलोत सरकार ने इमरजेंसी ही लागू कर दी है, जिसमें कि अब मृतक का शरीर रख करके अगर प्रदर्शन किया जाता है तो इसके खिलाफ सजा हो सकती है, जुर्माना लग सकता है। आपको बता दें कि इससे पहले कई बार ऐसी सियासत देखने को मिली जहां पर उत्तर प्रदेश में कोई घटना हो जाती थी तब यही विपक्षी दल जो है लगातार प्रदर्शन करते हुए नजर आते थे और उनके जो परिजन थे उनके साथ बैठे हुए नजर आते थे और लगातार वहां की यूपी सरकार को घेरते हुए नजर आए थे, लेकिन तब ऐसे कानून का जिक्र नहीं हुआ था। अब जब राजस्थान में ऐसी कई सारी घटनाएं सामने आ रही है जिस पर सीधे तौर पर लोग गहलोत सरकार को लेकर के सवाल खड़ा कर रहे हैं कि कैसे वहां पर दलित बच्ची का बलात्कार कर दिया जाता है, एक परिवार को जिंदा जला दिया जाता है और लोग इस चीज का विरोध करते हैं, तब गहलोत सरकार ऐसा विधेयक लेकर के आ जाती है जिससे लोग चाहते हुए भी विरोध ना कर सके। बता दें कि BJP विधायकों ने इस बिल में सजा के प्रावधानों का विरोध किया है। बिल पर बहस के दौरान आदिवासी जिलों के BJP विधायकों ने इसका विरोध करते हुए ये कहा कि आदिवासी क्षेत्रों में किसी की हादसे में मौत का मौतरना यानी कि मौत के बाद दूसरे पक्ष की ओर से मिलने वाला मुआवजे का प्रावधान है, जिसमें फैसला होने तक डेड बॉडी को रखा जाता है। इस बिल में आदिवासी कल्चर के खिलाफ काम किया गया है। वहीं नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने कहा कि इस बिल में डेड बॉडी के साथ प्रदर्शन पर सजा का प्रावधान करके आपातकाल के मीसा और डीआरआई जैसे कानूनों की याद दिला दी गई। कौन होगा जो अपने परिजन की मौत के बाद डेड बॉडी रखकर प्रदर्शन करेगा? जब भारी अन्याय होता है तभी मजबूरन ऐसा करना पड़ता है। आप उसे दो साल की सजा दे देंगे। इसी तरीके से प्रदर्शन में कोई नेता चला जाएगा तो क्या पांच साल की सजा का प्रावधान किया गया है? सरकार जाते जाते ऐसा कानून लेकर के आई है जो आवाज को दबाने वाला है, इसे कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आपको बता दें, इसके अलावा भी Twitter पर कई सारे ऐसे लोग हैं जो कि लगातार इस कानून का विरोध कर रहे हैं, इस कानून को इमरजेंसी बता रहे हैं और साथ ही कई लोगों ने तो इसकी तुलना तालिबानी कानून तक से कर दी है। बता दें कि BJP के नेता और IT cell के हेड अमित मालवीय विरोध करते हुए कहते हैं कि अब राजस्थान में जनता की हक की लड़ाई को कुचलने के लिए क्रूर कानून बनाए जा रहे हैं। अगर न्याय के लिए किसी ने शव को सड़क पर रखकर प्रदर्शन किया तो उसे दो साल की जेल होगी, अगर नेता शामिल हुए तो पांच साल की जेल होगी, अगर शव लेने से परिजन इनकार करते हैं तो एक साल की जेल होगी। राजस्थान में कांग्रेस सरकार के अंतिम संस्कार का समय आ चुका है। इसी के साथ ही BJP नेता लक्ष्मीकांत भारद्वाज ने भी गहलोत सरकार पर बड़ा हमला बोला। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि क्योंकि राजस्थान में पिछले 55 महीनों में निकम्मे कांग्रेस राज में 7,500 से ज्यादा निर्दोष नागरिकों की हत्या हुई है। लोग न्याय के लिए धरने पर बैठे, हर शहर में सरकार के खिलाफ माहौल बन गया है, इसलिए ये तालिबानी कानून लेकर के आए हैं। वहीं शिवम त्यागी कहते हैं कि कायरता का प्रतीक इंडिया के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot, निर्जलता के प्रतीक इंडिया के नेता। अगर अब अगर शव रखकर आप राजस्थान में धरना करेंगे तो दो साल की सजा और नेता अगर उसमें शामिल होंगे तो पांच साल की जेल। सीधे ही कह देते कि राज्य में गहलोत सरकार ने इमरजेंसी की घोषणा कर दी है। आपको बता दें, दरअसल मृतक के परिवार का सदस्य अगर डेड बॉडी का इस्तेमाल विरोध जताने के लिए करता है या किसी नेता या गैर परिजन को ऐसा करने की अनुमति देता है तो उसे दो साल की सजा हो सकती है। अगर परिजन डेड बॉडी लेने से मना करता है तो उसे एक साल तक की सजा हो सकती है। इसी के साथ ही अगर कोई नेता या गैर परिजन किसी डेड बॉडी का इस्तेमाल किसी तरीके के विरोध प्रदर्शन के लिए करेगा तो उसे भी पांच साल तक की सजा का प्रावधान किया गया है। बिल में प्रावधान है कि परिजन को मृतक का अंतिम संस्कार जल्द से जल्द करना होगा। अंतिम संस्कार में देर तभी की जा सकेगी जब परिजन बाहर से आने वाले हों या फिर पोस्टमार्टम में टाइम लगना हो। किसी थानाधिकारी या अफसर को यह लगता है कि डेड बॉडी का इस्तेमाल परिजन, गैर परिजन या नेता विरोध प्रदर्शन के लिए कर सकते हैं तो वो उसे अपने कब्जे में ले लेगा। इसकी सूचना एसडीएम को देनी होगी। साथ ही थाना अधिकारी डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भी भेज सकता है। आपको सब बता दें कि साथ ही इस विधेयक में कहा गया है कि पुलिस से सूचना मिलने के बाद संबंधित मजिस्ट्रेट या फिर एसडीएम डेड बॉडी के अंतिम संस्कार के लिए परिवार के मेंबर्स को नोटिस भेजेगा। मृतक या परिवार अगर डेड बॉडी का अंतिम संस्कार नहीं करता है तो मजिस्ट्रेट 24 घंटे के अंदर अंतिम संस्कार करने के सशस्त्र आदेश दे सकता है। यानी कि यहाँ पर एसडीएम और मजिस्ट्रेट को पूरी ताकत दी गई है। कोई वैलिड कारण होने पर मजिस्ट्रेट इस समय अवधि को बढ़ा भी सकता है। इसके बाद परिवार के मेंबर अगर अंतिम संस्कार नहीं करते हैं तो प्रशासन अपने स्तर पर अंतिम संस्कार करेगा। बता दें, वहीं लावारिस मिली डेड बॉडी और बिना दावे वाली डेड बॉडी को डीप फ्रीजर में रखा जाएगा। साथ ही ये भी सुनिश्चित करना होगा कि महिला और पुरुष की डेड बॉडी को अलग अलग रखा जाए। डीप फ्रीजर या फिर मॉर्चरी में डेड बॉडी को सम्मानजनक तरीके से रखना होगा। लावारिस डेड बॉडी के पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी होगी। लावारिस मिली हुई डेड बॉडी के जेनेटिकल डेटा की सूचना डीएनए प्रोफाइलिंग से ली जाएगी। ये तमाम चीजें इस विधेयक में कही गई है, ये तमाम प्रावधान बनाए गए हैं, लेकिन जिस तरीके से ये बिल संसद में पारित किया गया है, इस बिल को लेकर के काफी ज्यादा लोगों में विरोध देखने को मिल रहा है। लगातार लोग जो हैं सोशल मीडिया के अलावा BJP नेता जो हैं राजस्थान के विधानसभा में भी इस बिल को पारित करने के दौरान विरोध करते हुए नजर आए। कई सारे नेताओं ने इसे सीधे तौर पर इंदिरा गांधी की इमरजेंसी से जोड़ करके देखा, जो कि 1975 में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा देश में लगाई गई थी, जहां पर न तो लोगों को बोलने का अधिकार था, ना ही अपनी मर्जी से कुछ करने का अधिकार था। ठीक इसी तरीके से राजस्थान में भी आए दिन लोगों की हत्याएं हो रही है, लोगों के साथ बदसलूकी की जा रही है, लोगों के साथ अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है। इसके बावजूद अगर लोग आवाज उठाते हैं तो राजस्थान सरकार इस तरीके के विधेयक ला करके उनके आवाज को दबाने का भरपूर प्रयास कर रही है, जिसकी वजह से लगातार अब लोग सोशल मीडिया पर यही कह रहे हैं कि आखिर इस तरीके की विधेयक लाने की जरूरत ही क्या है। सीधे ये कह दे गहलोत सरकार कि उन्होंने भी इमरजेंसी देश में लागू कर दी है, जिसकी वजह से अब राजस्थान में कोई भी अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकता और अगर आवाज उठाता है तो उसे बाकायदा सजा होगी और उसे जुर्माना दिया जाएगा। फिलहाल इस विधेयक को लेकर के फिर राजस्थान सरकार के इस कदम को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।